स्वागत है आपका इस सेशन स्वागत है एक्जाम स्टार्ट हो रहे हैं मुझे तो लगा 27-28 से इंस्टिटूट ने एक्जाम स्टार्ट किया है उसमें स्ट्रों से पता चला है कि इस सेट A विछ स्टार्ट बी कुछ 1st जून से स्टार्ट होने वाले तो इसका जो पेपर है उसके रिलेटेड कुछ expected MCQ questions मैंने बनाए है वो मैं आप लोगों के साथ शेर कर देता हूँ आज मैंने सोचा तो प्लीज एंट तक बने रहना दो लाइक दे वीडियो एंड सब्सक्राइब अगर आप लोग का एक्जाम इस सब्जेक्ट से या इन जनरल ये से रिलेटेड कुछ भी आप लोग को जानकारी चाहिए रहेगा तो बेटर स्टे सब्सक्राइब एंड बेल आइकन दबा दिलना बिकॉस कई बार आपको पता नहीं चलता है कि नोटिफिकेशन आया है and then you may miss out on some news so SCPM के expected questions जो है वो मैं आज तुम लोग के सोच रहे एक्जाम देने का so on and so forth so you can try that तो उसके लिए आप लोगों को कुछ चीज़े ध्यान में रखनी है वो मैं अभी आप लोग को बता रहा हूं प्लस जो MCQ के expected questions है वो मैं आप लोग को बताने वाला हूं सबसे पहला है एक्जाम से चालू होने वाले हैं सबसे पहला है आप लोग अपना dates कमेंट में बता देना कि कब कौन क्या देने का सोच रहा है and how does it work attempt 100 marks negative marking है नहीं तो 100 marks attempt करके आना है कोई tension नहीं है उसमें solve at least two questions properly देखो दो questions एकदम ढंक से solve करके आना 100 marks से और आप लोग तुक्का लगा के आने वाले हो मुझे पता है but at least two questions properly solve करना तो ही there are chances के आप एक्जाम में पास हो पाऊंगे otherwise then it will become difficult don't be in a hurry to give exams कुछ student है जो दूसरे लोग का देखा देखा देखे औरे तू भी दे रहा है मैं भी दे देता हूं हो सकता है यह एक्जाम स्टार्ट होगा उसके आत कुछ लोग 100 में से 5-10 हो सकता है शायद पास भी हो जाए ऐसे ही मतलब जितने जन पास होने वाल है 100 जन अगर पास हो उसमें से 5-8% होंगे जो शायद इतना भी पढ़के ज्यादा पढ़के पास ना को we'll get a good clarity plus मैं एक एक चीज का वीडियो बना के दूंगा तुम लोगो बताऊंगा and then probably you can take a call आपको कब देना है I know seats are filling fast and especially November 24 वाले तो लग रहा है कि यार हम लोग ये खतम करे तब जाके main exam पे focus कर सकते है and May 24 वाले को लग रहा है कि यार मेरे result है उसके पहले मैं यह complete कर चालू रखो कोई ना नहीं बोल रहा है and जो May 24 वाले तुम लोगो का lectures चालू होगा या खुझ से पढ़ रहे हो तो थोड़ा systematically बराबर से पढ़के दूं rather than being in a very very hurry case study based paper रहेगा so please starting से थोड़ा fast रहना ठीक है इसके लिए concepts और चीज़े बहुत clear होनी जरूरी है अगर आप को concepts पता होंगे practical questions solve किया होगा तो आप फटा-फट फिर बाद में उस चीज़ को solve कर पाऊगे because यह lengthy paper होगा as far as I feel at least जो मैंने model paper देखा उसके basis पे तुम लोगो यह 3-4 चीज़े जो मुझे लग रही है वो मैं बता रहा हूँ at least model test paper was of a good level until and unless आपने subject पढ़ा है अब तुक set B का जैसा मैंने तुम तो webucate.in जब आप type करेंगे और इसके उपर आएंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे कि free test का आप लोगों को column दिखेगा free test तो आप लोगों को जाना है free test में and free test में CA final में जाओ और free test में आपको देखो set A का कुछ लोगों ने already register करके exam दे दिया है यह आगया set B अब अगर आप लोगोंने मेरा lecture लिया है तो आपको बताए कि specially chapter 2 modern business environment lean system and strategic performance in private sector यह तीन chapter तो हमारे अलड़ी हो चुक है उसका मैंने यह test यहाँ पे बना दिया है so 2, 3, 9 जो chapters है मेरे उसका मैंने यहाँ यह test set किया है and you can give this so that मुझे ऐसा लग रहा है यह chapters में स काफी कुछ आना चाहिए and that will really be helpful to you so आपको क्या करना है आपको यह buy कर लेना है please अगर आप लोग का पढ़के नहीं हुआ है देखो मैंने क्या बला कुछ students लोग है जो try करेंगे तुक्के में देने का but अगर आप लोग का पढ़के नहीं हुआ then in that case if you really want to join the batch you can do it right away and काफ आप लोगो lectures अभी मिल जाएंगे अब जिसका यह chapters हो गया है वो क्या कर सकता है वो जा सकता है यहां पर without fail आप लोग इसको add to cart में कर लो and यहां से आपको यह subject मिल जाएगा so add to cart जब आप करेंगे तो पहले आपको याद रखना है यह choose an option करना है select जैसे आप choose करते हूँ इ मैंने already logged in था तो मेरे को यह directly दिख रहा है set भी अगर आप लोग दिन नहीं हो तो फटा फट लॉग इन कर लो या तो यूजर नेम नाया create कर दो लॉग इन नहीं हो तो लॉग इन कर दो वापस से add to cart पे जाओ click place order place order यह रहा proceed to checkout पे click करो and then all you have to do is place the order free में ही है सब तो इध मैंने मेरा email id डाल दिया बस done बस हो गया अब फटा फटा अपना address city state zip code यह सब आप लोग को डाल देना है and done place order your order has been received without paying anything go to profile जैसे ही मैं profile में गया इधर दिख रहा है my test वो जो my test लिखा ना exact उसी को उपर click करना तो अभी मेरे इतने सारे test है थोड़े testing के लिए लिए वे थे उसमें आपको देखो इधर दिखेगा view test दिखा यह इधर आपको जाना है view test पे अब मैंने यह test दे दिया है तो हम लोग ने यह test अल्रेडी दे दिया है तो यहाँ प पता चल जाएगा 0 right 4 wrong ए किसने बढ़ा रहे ऐसा ही तुक्के में दिया था and immediately आपको नीचे answers भी इसके मिल जाएंगे अगर आपने कुछ wrong answer दिया है then in that case correct answer आपको मिल जाएगा and right answer देखो यह देखो यह wrong है यह wrong है बट इसका correct answer क्या है वो भी हम लोग ने दे दिया है so that's how this whole system is without fail आप लोग को यह दे देना है so that at least एक यार बुलते हैं नेट प्राक्टिस बहुत ज़रूरी है तो चलो फिर मिलते हैं अगले इसमें मैंने सुना है काफी आप लोग को problem आ रहा है institute के website के login और उसमें देखते हैं क्या institute यह इसको continue करेगी या फिर हटा देगी व चलो टाइम फार में टूसे आस्ता विस्ता यह टेस्ट एक बार अपने आपको टेस्ट करने के लिए दे देना see how you are performing and कैसे आप लोग को जम रहा है नहीं जम रहा है स्पीड का एक बार देख लेना मेरे जिसाब से एक ब्रफ शीट और कैल्कुलेटर वो लोग अलाव करेंगे I don't know I don't know paper हुआ नहीं है स्टे मुझा आइडिया नहीं है बट एक पेपर और कैल्कुलेटर वो लोग अलाव करने चाहिए व्रीड चाहिए चाहिए भाफ नहीं। विप्याओ झार्म आइड खाहिए नहीं।